पारशिवनी बस स्थानक परिसर में बनाया गया बरसों पुराना सुलभ शौचालय आज यात्रियों के लिए मुसीबत का कारण बन चुका है। जबकि यहां आने वाले प्रवासियों को सुलभ शौचालय का किसी प्रकार का लाभ नहीं होने से लघु शंका और शौचालय के लिए खुले में जाना पड़ रहा है, जबकि शौचालय की हालत खस्ता होने से वहां पर किसी प्रकार की सुविधा प्रशासन की ओर से मुहैया नहीं की जा रही है, जिसकी वजह से यहां आने वाले यात्रियों को खुले में शौच के लिए जाना पड़ रहा है। वहीं महिलाएं और बच्चों के लिए सुलभ शौचालय नहीं होने से एवं छात्राओं को शौच के लिए दर बदर भटकना पड़ रहा है। पारशिवनी शहर के बस स्थानक परिसर में चारों ओर से बड़े पैमाने पर यात्रियों का आवागमन होता रहता है, जिसमें महिलाएं, बच्चे और पुरुष, स्कूली बच्चे, छात्र छात्राएं इस बस स्थानक से आवागमन करते हैं। इस बस स्थानक परिसर में यात्रियों के लिए सभी सुविधा युक्त शौचालय होना जरूरी होते हुए भी यहाँ पर खस्ताहाल शौचालय में यात्रियों को शौच के लिए जाना पड़ता है, जबकि शौचालय की दीवारें टूटी फूटी और फर्श भी जहां तहां से क्षतिग्रस्त हो चुकी है। ना तो शौचालय में जल विद्युत व्यवस्था और ना ही शौचालय का दरवाजा लगा हुआ है। आए दिन यात्रियों को खुले में शौच के लिए और लघुशंका के लिए जाना पड़ता है। यात्रियों में महिला और बच्चियों को शौचालय के लिए दर बदर भटकना पड़ रहा है। प्रशासन इस ओर अनदेखी कर यात्रियों से दूजा भाव कर यात्रियों के लिए परेशानी पैदा कर रहा है। वहीं यहाँ पर यात्रियों के लिए किसी प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराने में नाकाम दिखाई दे रहा है, जबकि स्थानीय विधायक, सांसद और नगर पंचायत होते हुए भी यात्रियों को शौच के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। इस समस्या को सुलझाने के लिए कोई लोक प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि आगे आकर इस समस्या को सुलझाने के लिए किसी प्रकार का प्रयास नहीं किए जाने से यात्रियों में विधायक, सांसद और नगर पंचायत के खिलाफ रोष पनपता जा रहा है। समय रहते प्रशासन ने इस समस्या को सुलझाने के लिए पारशिवनी बस स्थानक परिसर में जल्द से जल्द सुलभ शौचालय निर्माण करने का काम करना जरूरी है। इस तरह की मांग स्थानीय नागरिकों द्वारा और यात्रियों के द्वारा की जा रही है। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।